Dear students, today our topic is life. ये चैप्टर एक डायलॉग की फॉर्म में लिखा गया है which is written by Ramnath Shastri in Dogri language and translated in English by Shivnath. इस चैप्टर में ऑथर ने इस यूनिवर्स के एलिमेंट्स को ह्यूमंस की तरह बोलने की सलाहियत दी है। इस डायलॉग में आप wind, stars, moon, cloud, ocean और अर्थ के साथ बात करते हुए पाओगे। विंड चलते चलते इन एलिमेंट्स से पूछती है कि ज़िंदगी क्या है। हर कोई एलिमेंट इस सवाल का जवाब अपने अपने अंदाज में देता है। इस लेसन में विंड सबसे पहले स्टार से पूछती है कि ज़िंदगी क्या है, तो स्टार्स जवाब देते हैं कि उनकी नज़र में ज़िंदगी का मतलब है अपनी खुद की रोशनी होना, वो रोशनी जो उनकी उनको रोशन करती है और उनकी पहचान बनाती है। इसके बाद विंड चलते चलते यही सवाल कि ज़िंदगी क्या है मून से पूछती है। इस सवाल का जवाब मून बहुत ही गमगीन और संजीदा अल्फाजों में देता है कि उसके पास जो रोशनी है वो उसकी खुद की रोशनी नहीं है, बल्कि उधार ली हुई रोशनी है। यही वजह है कि उस पर काले काले धब्बे हैं। ये धब्बे तो उसके लिए जैसे कफन है। मून खुद को एक विधवा की तरह, जिसका खाविंद ना हो उसको बेवा या विधवा कहते हैं, उसी तरह से मून अपने आप को समझता है। चलते चलते ये विंड ओशन के पास पहुंचती है और उसे ये सवाल पूछती है कि तुम्हारी नज़र में ज़िंदगी क्या है। ओशन इस सवाल का जवाब देता है कि अपनी लिमिट्स का पता होना और अपनी डिग्निटी को मेंटेन करना लाइफ है। अपने सारे कड़वे एक्सपीरियंस से ऐसे अपने सारे कड़वे एक्सपीरियंस को ऐसे लेना जैसे कि वो पर्ल्स और रूबीज कहलाते हों।
विंड चलते चलते इसके बाद क्लाउड के पास पहुंचती है और उसे भी यही सवाल पूछती है। तो क्लाउड जवाब देता है, खुद को दूसरों की खुशी, हैप्पीनेस और जॉय के लिए कुर्बान करना और ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी करना ज़िंदगी है। इसके बाद विंड यही सवाल लेकर अर्थ के पास पहुंचती है और अर्थ इस सवाल का जवाब कुछ इस तरह से देती है कि ज़िंदगी प्यार, मोहब्बत और शफ़क़त का नाम है। इसके बाद विंड एक छोटी लड़की के पास पहुंचती है और देखती है कि लड़की एक जलते हुए दिए से और दिए जला रही थी। वो ये देखकर रुक जाती है। ये देखकर विंड बहुत खुश होती है और मुतासिर भी हो जाती है और वो सब कुछ भूलकर लड़की के इस काम में शामिल हो जाती है। Thank you.